सुबह ख़ाली पेट खाएं इसकी सिर्फ 2 पत्तियां और शुगर रोग को बिल्कुल जड़ से खत्म करें, गारंटी के साथ 100% Working. Namaskar Doston. दोस्तों madhumeh की बीमारी में रक्त में शर्करा की मात्रा सामान्य से अधिक हो जाती है। अभी तक इसका कोई भी स्थायी इलाज हमारे सामने निकलकर नहीं आया है। इसलिए अगर आपको डायबिटीज को कंट्रोल करना है तो अच्छा पौष्टिक आहार और अपने लाइफस्टाइल में आपको परिवर्तन लाना ही होगा यदि आपको इस डायबिटीज जैसी भयंकर बीमारी से बचना है। क्योंकि दोस्तों यह तो आप जानते ही हैं कि ये बीमारी बहुत अधिक भयानक है और इसके कॉम्प्लिकेशन भी बहुत अधिक हैं। दोस्तों इस बीमारी को घरेलू इलाज से काफी हद तक कम किया जा सकता है। आइए जानते हैं madhumeh को घरेलू इलाज से कैसे आप सही कर सकते हैं। आयुर्वेद विशेषज्ञ फल, सब्जी और अलग-अलग पौधों की पत्तियों से ब्लड शुगर का स्तर कंट्रोल रखने और इंसुलिन के इस्तेमाल की शरीर की क्षमता को बढ़ाने में बहुत अधिक कारगर मानते हैं। और दोस्तों यदि आपका शरीर इंसुलिन को खुद से प्रोड्यूस करेगा और उसका सही तरीके से इस्तेमाल करेगा तभी आप इस डायबिटीज को हमेशा कंट्रोल में रख सकते हैं, यानी इस डायबिटीज रोग को बिल्कुल जड़ से खत्म कर सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी ही पत्तियों के बारे में बताएंगे जिनकी यदि आप सिर्फ 2 पत्तियों का सेवन हर रोज सुबह ख़ाली पेट करेंगे तब आपका ये शुगर रोग बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा और आपको इसके किसी भी तरह के कॉम्प्लिकेशन का भी सामना नहीं करना पड़ेगा। तो आइए दोस्तों जानते हैं उन चमत्कारी पत्तियों के बारे में जो इतनी चमत्कारी हैं जो इस शुगर रोग को बिल्कुल जड़ से खत्म कर सकती हैं। tulsi की पत्तियों से diabetes ka ilaj. tulsi की पत्तियां अग्नाशय की बीटा कोशिकाओं की गतिविधियों को सुचारू बनाए रखती हैं। इससे ये कोशिकाएं सही मात्रा में इंसुलिन का उत्पादन करती हैं और ब्लड शुगर का स्तर काबू में रहता है। डायबिटीज पीड़ितों के लिए हर रोज सुबह ख़ाली पेट 2 से 4 tulsi की पत्तियां चबाना बेहद अधिक फायदेमंद होता है। पपीते के पत्तों से डायबिटीज रोग का इलाज। पपीते के पत्ते के सेवन से शरीर की इंसुलिन के इस्तेमाल की क्षमता बढ़ती है। इसके सेवन से ग्लूकोज तेजी से ऊर्जा में तब्दील होने लगती है। पपीते के पत्ते लीवर बढ़ने, किडनी के खराब होने के खतरे को कम करने में बेहद अधिक कारगर हैं। हर रोज सुबह पपीते की 8 से 10 पत्तियां पानी में उबालकर आपको पीना चाहिए। नीम की पत्तियों से डायबिटीज का इलाज। आंत को ग्लूकोज सोखने से रोकने के अलावा नीम की पत्तियां इंसुलिन के इस्तेमाल से शरीर की क्षमता भी बढ़ाती हैं। इसके सेवन को डायबिटीज के दवाइयों पर निर्भरता घटाने के लिए बहुत अधिक कारगर माना जाता है। विशेषज्ञ हर रोज सुबह ख़ाली पेट नीम की ताजी पत्तियां पीसकर उनसे 1 चम्मच रस पीने की सलाह देते हैं। आम की पत्तियों से diabetes ka ilaj. विशेषज्ञ डायबिटीज के मरीजों को आम का सेवन करने से बचने की सलाह देते हैं, लेकिन इसकी पत्तियां बीमारी की रोकथाम में अहम भूमिका निभा सकती हैं। दरअसल आम की पत्तियां ग्लूकोज सोखने की आंत की क्षमता को घटाती हैं। इससे खून में शुगर का स्तर कंट्रोल में रहता है। आम की पत्तियां सुखाकर पाउडर बना लें। खाना खाने के एक घंटा पहले पानी में आधा चम्मच घोलकर पीने से आपको बहुत अधिक चमत्कारी लाभ होगा। कड़ी पत्ते की पत्तियों से डायबिटीज का इलाज। कड़ी पत्ते में मौजूद आयरन, कॉपर जैसे मिनरल न सिर्फ अग्नाशय की बीटा कोशिकाओं को नष्ट होने से बचाती हैं, जिससे ये कोशिकाएं इंसुलिन का उत्पादन तेज कर देती हैं। डायबिटीज पीड़ितों के लिए हर रोज सुबह खाली पेट आठ से दस कड़ी पत्ते चबाना बेहद अधिक फायदेमंद है। जामुन की पत्तियों से डायबिटीज का इलाज। जामुन की पत्तियों में मौजूद मायरलिन नाम के यौगिक को खून में शुगर का स्तर घटाने में बेहद अधिक कारगर पाया गया है। ब्लड शुगर बढ़ने पर सुबह जामुन की चार से पांच पत्तियां पीसकर पीना बहुत अधिक लाभदायी है। एक गिलास पानी में घोलकर शुगर काबू में आ जाए तो इसका सेवन आपको बंद कर देना चाहिए। गुड़मार की पत्तियों से डायबिटीज रोग का इलाज। अग्नाशय में इंसुलिन का उत्पादन बढ़ाने वाले गुड़मार की पत्तियां शुगर के लिए बेहद उपयोगी हैं। इसके सेवन से ग्लूकोज के ऊर्जा में तब्दील होने की गति बढ़ती है। मीठे की तलब शांत करने में भी इसे बेहद असरदार पाया गया है। विशेषज्ञ सुबह खाली पेट गुड़मार की दो से तीन पत्तियां चबाने की सलाह देते हैं। दोस्तों, आपको इनमें से कोई भी दो पत्तियों का प्रयोग कर सकते हैं, यानी दो पौधों की पत्तियों का। एक गुड़मार की कर सकते हैं, tulsi कर सकते हैं या पपीते की कर सकते हैं। किसी भी दो पौधों की पत्तियों का आप सेवन शुरू कर दीजिए यदि आप इस शुगर रोग को कंट्रोल में रखना चाहते हैं और इस बीमारी के सभी तरह के कॉम्प्लिकेशन से बचे रहना चाहते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।